Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे Sentences बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे, पता है आज क्या हुआ, पता है आज क्लास में टीचर ने मेरी तारीफ़ की, पता है आज मम्मी घर पर पास्ता बना रही हैं, पता है वो नया फ़ोन लेकर आया है। ऐसे हिंदी के Sentences जिनकी स्टार्टिंग हम करते हैं पता है से, इनको english में बोलने के लिए हम you know इसका यूज़ करते हैं, जिसका मतलब होता है पता है या तुम्हें पता है। चलिए इसका रूल देखते हैं। इसके रूल में सबसे पहले सेंटेंस की स्टार्टिंग होती है you know से, और you know के बाद हमारा कंप्लीट सेंटेंस आ जाता है जिसमें हमारे सेंटेंस की मेन बात होती है और जो कि किसी भी टेंस में हो सकता है। लिख रहे हैं तो ध्यान रखेंगे कि you know के बाद पहले कॉमा लगाएंगे और उसके बाद अपना कंप्लीट सेंटेंस लिखेंगे। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। पता है आज क्या हुआ? You know what happened today. You know what happened today. पता है आज टीचर ने क्लास में मेरी तारीफ की। You know today the teacher praised me in the class. You know today the teacher praised me in the class. पता है तुम्हारा अंदाज़ा सही गया। You know you guessed it right. You know you guessed it right. पता है आज मम्मी घर पर पास्ता बना रही हैं। You know today mom is cooking pasta at home. You know today mom is cooking pasta at home. पता है वो तुम्हारी बुराई कर रही थी। You know she was bad mouthing you. या फिर you know she was speaking ill of you. किसी की बुराई करने को english में हम दो तरीकों से बोल सकते हैं। एक होता है टू बैड माउथ समवन और एक होता है to speak ill of someone. दोनों का ही मतलब होता है किसी के बारे में बुरा भला बोलना या किसी की बुराई करना। पता है उसकी दिल्ली में नौकरी लग गई। You know he got a job in Delhi. You know he got a job in Delhi. पता है मेरे भाई की शादी तय हो गई। You know my brother's marriage is fixed. You know my brother's marriage is fixed. पता है कल उसका बर्थडे है। You know tomorrow it's her birthday. You know tomorrow it's her birthday. पता है उसने नया फ़ोन खरीदा है। You know he bought a new phone. You know he bought a new phone. पता है मैं भी यही सोच रहा था। You know even I was thinking the same. You know even I was thinking the same. पता है कल से मेरी तीन दिन की छुट्टी है। You know I have three days off from tomorrow. You know I have three days off from tomorrow. अब एक सेंटेंस आपके लिए। पता है मैं आजकल english सीख रहा हूँ। इसको हम english में कैसे बोलेंगे ये आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।